हेलो दोस्तों, Siita ki kahani में आपका स्वागत है। जैसा कि आपने पिछली कहानी में देखा, बिंदिया सीता के घर दूध लेने के लिए आई होती है और वह एकदम से चक्कर खाकर नीचे जमीन पर गिर जाती है। अरे कोई मेरी मदद करो, कोई मुझे बचाओ, मैं गिर गई हूँ। सीता दीदी जल्दी आइए। राधा, राधा कहाँ हो तुम? अरे आज तो मैं मर ही जाऊंगी लगता है, कौन मेरी मदद करेगा? अरे ये तो बिंदिया की आवाज़ है, मैं जाकर देखती हूँ क्या हुआ, वह क्यों चिल्ला रही है। बिंदिया, बिंदिया कहाँ हो तुम? हे भगवान, ये क्या हो गया? तुम ऐसे जमीन पर गिर कैसे गई बिंदिया? तुम्हें अपना ख्याल रखना चाहिए। चलो उठो, मैं तुम्हें घर के अंदर लेकर चलती हूँ। पता नहीं कैसे मुझे चक्कर आ गई और मैं जमीन पर गिर गई। राधा मेरी सहायता करो, लगता है आज मेरी डिलीवरी होने वाली है, मुझे बहुत दर्द हो रहा है। राधा कुछ करो, जल्दी से डॉक्टर को बुलाओ। अरे ये तो बिंदिया की आवाज़ है। बिंदिया क्या हुआ तुम्हें? ओ my God, बिंदिया तो यहाँ जमीन पर गिरी पड़ी है। अब मैं क्या करूँ? जल्दी से मुझे हॉस्पिटल ले जाइए दीदी, लगता है आज मेरी डिलीवरी होने वाली है। अरे हाँ, मुझे कुछ करना होगा, जल्दी कीजिए दीदी, मेरे पास ज़्यादा समय नहीं है। कोई मेरी सहायता करो, मेरे पति को बुला कर लाओ। राधा जल्दी से चली जाओ। अरे नहीं, इतना समय नहीं है बिंदिया, हमें सबसे पहले डॉक्टर को बुलाना होगा। राधा बिल्कुल सही कह रही है, हमें सबसे पहले डॉक्टर को बुलाना होगा। स्वीटी के पापा, स्वीटी के पापा उठ जाइए। हे भगवान, ये भी ना कैसे कुंभकर्ण के जैसे सोए जा रहे हैं, इन्हें तो कोई खबर नहीं है कि घर में क्या चल रहा है। उठ जाइए स्वीटी के पापा, आपको सुन नहीं रहा क्या? हमें बिंदिया की मदद करनी है। देखो कैसे घोड़े बेचकर सो रहे हैं।
हाँ हाँ, क्या सीता तुम भी ना आते ही शुरू हो जाती हो चिल्लाना, मुझे चैन से सोने तक नहीं देती हो तुम।
स्वीटी के पापा, बिंदिया गिर गई है, आपको पता है ना कि वो प्रेग्नेंट है और ऐसे में उसका गिरना ठीक नहीं है। बेचारी दर्द से कराह रही है। जल्दी से आप डॉक्टर के पास फोन कीजिए और एम्बुलेंस बुलवा लीजिए।
अरे बिंदिया भाभी गिर गई तो पहले नहीं बता सकती थी क्या तुम?
अरे गिरने से पहले कैसे बता सकती हूँ मैं? ये स्वीटी के पापा भी ना कितने अजीब बातें करते हैं।
चलो मैं जल्दी से हॉस्पिटल फोन कर देता हूँ और एम्बुलेंस बुलवा लेता हूँ। अरे मेरा फ़ोन कहाँ पर है? ये बच्चे भी ना पता नहीं कहीं भी फ़ोन को फेंक देते हैं। हेलो, हाँ जी सर, मैं यहाँ से बोल रहा हूँ रामपुर गांव से। हाँ हाँ, नदी किनारे वाले रामपुर गांव से। यहाँ पर एक प्रेग्नेंट लेडी गिर गई है, उन्हें हॉस्पिटल पहुँचाना है, आप जल्दी से एम्बुलेंस भेज दीजिए। हाँ हाँ, सीतापुर के पास वाला गांव रामपुर, वहीं से बोल रहा हूँ मैं। ज़रा जल्दी कीजिए, ठीक है ना? प्रेग्नेंट लेडी की हालत ठीक नहीं है, वो गिर गई हैं।
राधा, छुटकी के पापा को तो पता भी नहीं कि मुझे हॉस्पिटल ले जाना है। तुम जल्दी से उन्हें बुला दो, मुझे तो बड़ी घबराहट हो रही है, कोई उन्हें बुला दो। अरे तुम घबराओ नहीं बिंदिया, हम बुला देंगे छुटकी के पापा को। पहले डॉक्टर्स को आने दो, तुम्हें हॉस्पिटल जाना है। अभी मैं भाई साहब को कहकर फ़ोन करवा देती हूँ तुम्हारे पति से। पता नहीं एम्बुलेंस किस टाइम आएगी, बेचारी बिंदिया को बहुत ज़्यादा तकलीफ हो रही है।
अरे लगता है ये एम्बुलेंस की ही आवाज है। राधा, क्या तुम्हें एम्बुलेंस का सायरन सुनाई दे रहा है? इधर एम्बुलेंस तेजी से सीता के घर की तरफ आ रही होती है।
आइए डॉक्टर, ये है पेशेंट बिंदिया भाभी, इन्हें जल्दी से हॉस्पिटल लेकर जाना है।
ओह आई सी, लेकिन पहले मुझे इनका चेकअप करना होगा। बताइए बिंदिया जी, आप कैसे गिर गई थी? अरे मैं तो दूध लेने के लिए आई थी डॉक्टर। अरे अरे घबराइए नहीं, आप रोइए नहीं, मैं अभी आपका चेकअप करती हूँ। अरे हाँ, लगता है डिलीवरी होने ही वाली है, कहीं बच्चे को कोई नुकसान ना पहुँचा हो आपके गिरने से। इन्हें इमीडिएटली हॉस्पिटल ले जाना होगा। वैसे बिंदिया का पति कहाँ पर है? डॉक्टर जी, हमने उनके पास फ़ोन कर दिया है, वो भी आ, आता ही होगा। क्या है ना, वो खेत में काम करता है और खेत से अभी आ रहा है। ओह my God, लेकिन हमारे पास इतना टाइम नहीं है, तब तक तो बहुत देर हो जाएगी। बिंदिया को तो बहुत जल्दी हॉस्पिटल पहुंचाना होगा। चलो हम भी इसे हॉस्पिटल लेकर चलते हैं, वो बाद में आ जाएगा। अरे वार्ड बॉय, क्या कर रहे हो तुम? स्ट्रेचर लेकर आओ, तुम्हें दिख नहीं रहा क्या पेशेंट की हालत कितनी ज़्यादा सीरियस है? जल्दी करो।
अरे हाँ हाँ मैडम, मैं लेकर आ रहा हूँ। ये मैडम भी ना मुझ पर चिल्लाती ही रहती है। आ जाइए आप पेशेंट, इस पर लेट जाइए, मैं आपको ले चलता हूँ एंबुलेंस के अंदर।
अरे बिंदिया जल्दी से उठो, थोड़ा हिम्मत करो, तुम स्ट्रेचर पर लेट जाओ, तुमसे चलकर नहीं जाया जाएगा। और बिंदिया उठकर स्ट्रेचर के ऊपर लेट जाती है।
चलिए मैं आपको एंबुलेंस के अंदर ले जाता हूँ।
सीता दीदी आप भी आ जाइए। अरे चलिए, पेशेंट आपको बुला रही है, लगता है बहुत गहरा लगाव है आपसे इनका। जल्दी चलिए, आप पेशेंट के पास बैठ जाइए, मैं भी आती हूँ, तुम घबराओ नहीं बिंदिया। और डॉक्टर पेशेंट के पास बैठने लगती है। अरे जल्दी करो सीता, तुम भी आ जाओ। हाँ हाँ मैं आती हूँ डॉक्टर। और इस तरह से सीता भी एम्बुलेंस के अंदर बैठने लगती है। आप भी आ जाइए, ठीक है ना, आप बाइक पर आ जाना बिंदिया के पति को लेकर।
हाँ ठीक है सीता, तुम जाओ, मैं बिंदिया के पति को लेकर अभी हॉस्पिटल पहुंच जाता हूँ। बिंदिया भाभी का अच्छे से ख्याल रखना, ठीक है ना?
और इस तरह से एम्बुलेंस बिंदिया को लेकर हॉस्पिटल की तरफ जाने लगती है। चलो अच्छा है, टाइम से हॉस्पिटल चली जाएगी बिंदिया, बेचारी बड़ी तकलीफ में है। अरे वाह, मजा आ गया, आज तो बिंदिया चाची के घर छोटा बेबी आने वाला है। छुटकी की छोटी बहन या छोटा भाई आएगा। ला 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 ला। अरे एक चुटकी कम थी क्या हमें परेशान करने के लिए? जो अब उसका छोटा भाई या बहन भी आ रहा है, फिर तो दोनों मिलकर हमें परेशान करेंगे। हाँ बिंदिया, तुम ठीक तो हो ना? तुम्हें कोई तकलीफ तो नहीं है? देखो हम जल्दी ही हॉस्पिटल पहुंच जाएंगे। अरे दीदी, मुझे बहुत ज़्यादा तकलीफ हो रही है, कैसी बातें करती हैं आप?
कूल डाउन मिसेस बिंदिया, आप जल्द ही हॉस्पिटल पहुंच जाएंगे, फिर आपका अच्छे से हम ट्रीटमेंट कर देंगे। मेरा मतलब है आपकी डिलीवरी कर देंगे, आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। अरे घबराऊं कैसे नहीं, मुझे बहुत दर्द हो रहा है। ये एम्बुलेंस इतना धीरे क्यों चल रही है? कब मुझे हॉस्पिटल एडमिट कराया जाएगा? लगता है मेरी डिलीवरी तो आज यही एम्बुलेंस में ही हो जाएगी। अरे ड्राइवर जल्दी करो भाई, मुझे हॉस्पिटल ले चलो। अरे इतना उतावली क्यों हो रही हो बिंदिया, थोड़ा समय तो लगता है ना। तुम्हें पता है हमारे गांव से कितना दूर है हॉस्पिटल, और इस तरह से ड्राइवर को बीच में नहीं टोकते हैं। लाओ मैं तुम्हारे पैर दबा देती हूँ, तुम्हें कुछ अच्छा महसूस होगा। अरे बेचारी बिंदिया तो बहुत ही ज़्यादा तकलीफ में है और ऊपर से ये गिर भी तो गई, कितना ज़्यादा परेशान हो रही है बिंदिया। अरे आपका बहुत ही ज़्यादा शुक्रिया सीता दीदी, कितनी अच्छी हैं आप, कितना ख्याल रख रही है मेरा। अरे कोई बात नहीं बिंदिया, तुम मेरी सहेली हो, ये तो मेरा फर्ज बनता है। अरे कितनी अच्छी है सीता सचमुच, कौन किसी का इतना ख्याल रखता है। देखो कैसे पैर दबा रही है सहेली के। चलो मैं भी तुम्हारा चेकअप कर लेती हूँ। अरे तुम्हारी डिलीवरी तो होने ही वाली है, तुम्हें तो बहुत जल्दी हॉस्पिटल पहुँचना चाहिए। देखो ड्राइवर थोड़ा जल्दी चलाओ और सावधानी से चलना, ठीक है ना?
ओके डॉक्टर, मैं और तेज करता हूँ अपनी स्पीड। हम कुछ ही देर में हॉस्पिटल के अंदर पहुँच जाएंगे, आप घबराइएगा नहीं, हम आपको सुरक्षित और जल्दी ही हॉस्पिटल पहुंचा देंगे।
और इस तरह से ड्राइवर तेजी से एम्बुलेंस को चलाने लगता है। पता नहीं मैं कब हॉस्पिटल पहुंचूंगी, मुझे बहुत तकलीफ हो रही है। एम्बुलेंस तेजी से हॉस्पिटल की तरफ बढ़ रही होती है, लेकिन अचानक से एम्बुलेंस रुक जाती है और बिंदिया बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है। अरे क्या हुआ दीदी, एम्बुलेंस क्यों रुक गई? हे भगवान, ये क्या हो रहा है आज मेरे साथ? हाँ हाँ हाँ, थोड़ा हिम्मत से काम लो बिंदिया, ऐसे रोते नहीं हैं। चलो मैं देखती हूँ आखिर क्या हुआ है। अरे रोड पर तो जाम लग गया है, कितनी ज़्यादा ट्रैफिक है रोड पर आज, कुछ ना कुछ तो हुआ है, लगता है कोई एक्सीडेंट हो गया है। अब हम आगे कैसे जाएंगे? बिंदिया बेचारी तो बहुत ज़्यादा परेशान है। हे भगवान क्या होगा आज, मैं ही बिंदिया के साथ हूँ, बिंदिया का पति भी नहीं है। अरे दीदी मुझे बहुत घबराहट हो रही है, मैं कब हॉस्पिटल पहुँचूंगी?
मैडम अभी तो रोड जाम है, अभी नहीं चलेगी एम्बुलेंस।
अरे तुम जल्दी से नीचे जाकर देखो क्या हुआ है आखिर, रास्ता खाली करवाओ जल्दी।
ठीक है मैडम, मैं अभी जाता हूँ। ये लोग एम्बुलेंस का रास्ता कैसे रोक सकते हैं, इन्हें तो बिल्कुल अकल नहीं है।
अरे हाँ भाई जल्दी से जाकर देखो, अच्छे से डांट लगाना और उनकी गाड़ियाँ साइड में करवा देना। हाँ एम्बुलेंस का रास्ता रोकते हैं बेवकूफ़ लोग। अरे दीदी अब मैं क्या करूँ, मेरी तकलीफ तो बढ़ती ही जा रही है, पता नहीं आज क्या होगा, लगता है मैं तो आज जिंदा नहीं बचूंगी। अरे ऐसी बातें नहीं करते, तुम क्यों घबरा रही हो, तुम्हारे पास मैं हूँ ना।
अरे क्या हुआ है यहाँ रोड पर इतना ट्रैफिक क्यों है? चलो मैं आगे जाकर देखता हूँ। अरे यहाँ तो सारी गाड़ियाँ रुकी हुई हैं इस मोटे आदमी के कारण।
अरे देखो, तुमने मेरी गाड़ी को कितना बड़ा नुकसान पहुंचाया है, तुमने स्कूटी भिड़ा दी मेरी गाड़ी से।
टक्कर मैंने नहीं मारी, तुमने आकर मारी है। मैं तो अच्छे से चला जा रहा था कि पीछे से आकर तुमने मेरी स्कूटी में अपनी गाड़ी ठोक दी।
अरे नुकसान तो मेरा हुआ है ना, देखो मेरे सामने की दोनों लाइट्स टूट गई हैं, तुम्हें इसका नुकसान तो भरना ही होगा, पूरे पाँच हजार रुपए देने होंगे तुम्हें, तभी मेरी लाइट्स ठीक होंगी। अब जल्दी से पाँच हजार रुपए निकालो और रास्ता खाली करो, समझ गए ना? मेरी प्यारी गाड़ी कुछ ही दिन पहले मेरे पति ने मुझे गिफ्ट की थी।
अरे ज़्यादा मत बोलो तुम, पाँच रुपए की शक्ल नहीं है, पाँच हजार रुपए की बात करती हो। मैं नहीं दूंगा तुम्हें, जा रहा हूँ मैं यहाँ से। हाँ बेवकूफ़ औरत।
अरे ये तो भाग गया मेरी गाड़ी का इतना बड़ा नुकसान करके। मुझे भी जाना होगा, इस मोटे को पकड़ना ही होगा मुझे। और वह औरत भी गाड़ी लेकर चली जाती है।
अच्छा है ट्रैफिक खुल गया है, अब मैं भी एम्बुलेंस को लेकर जाता हूँ।
और एम्बुलेंस फिर से हॉस्पिटल की तरफ आगे बढ़ने लगती है। डॉक्टर, अब मुझसे सहन नहीं हो रहा है। अरे लगता है मुझे इन्हें एक सुई लगा देनी चाहिए, तभी इन्हें चैन पड़ेगा। हाँ डॉक्टर, कृपया आप मुझे सुई लगा दीजिए, अब मुझसे और बर्दाश्त नहीं हो रहा है। ठीक है, मैं तुम्हें सुई लगा देती हूँ। और डॉक्टर जल्दी से बिंदिया को एक सुई लगा देती है। यह लो, इससे तुम्हें कुछ अच्छा लगेगा। वैसे अब हम हॉस्पिटल पहुँच गए हैं, जल्दी से तुम्हारी हम डिलीवरी करा देंगे, तुम्हें कोई तकलीफ नहीं होगी इसके बाद। और वह जल्दी से बिंदिया को सुई लगा देती है। आपका बहुत ही धन्यवाद, अच्छा है मैं आखिर हॉस्पिटल पहुंच ही गई। तुम घबराओ नहीं बिंदिया, अब जल्दी ही तुम्हारी डिलीवरी हो जाएगी। और वार्ड बॉय जल्दी ही बिंदिया को स्ट्रेचर पर हॉस्पिटल के अंदर ले जाने लगता है।
आप सब भी आ जाइए, ठीक है ना, मैं इन्हें हॉस्पिटल के अंदर ले जा रहा हूँ।
और इस तरह से बिंदिया को हॉस्पिटल के अंदर एडमिट करा दिया जाता है। दोस्तों, इसके बाद कहानी में क्या होगा यह सब जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और देखते रहिए Siita ki kahani। तो जल्दी ही मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।